तो आप में से बहुत सारे लोगों ने अपने अपने बचपन में टाइम is money इस सेंटेंस को हंड्रेड परसेंट सुना ही होगा, लेकिन टाइम सच में मनी कैसे बन जाता है और टाइम इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों होता है, ये इस मूवी में बहुत ही अच्छे से दर्शाया गया है। So without wasting time let's start the explanation of In Time movie. So कहानी की स्टार्टिंग होती है two thousand one sixty nine से, जहां पे ह्यूमंस को जेनेटिकली इंजीनियर किया गया है to stop ageing at twenty five और उसके बाद उन्हें एक साल का टाइम दिया जाता है जहां पर वो काम करके अपने टाइम को बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर उनका टाइम ज़ीरो हो जाता है, यानी कि उनका टाइम ज़ीरो पे पहुंच जाता है, तो उनकी डेथ हो जाती है। सो टाइम को यहाँ एज अ करेंसी यूज़ किया जाता है, यानी कि यहाँ पे आपको पैसों के बदले टाइम देना होता है और चीज़ें खरीदनी होती हैं। यही वजह होती है कि यहाँ पर दो टाइम जोन एग्जिस्ट करते हैं। फर्स्ट is डाइटॉन, यानी कि वो एरिया जो बहुत ही ज़्यादा पुअर होता है, जहाँ के लोगों के पास मैक्सिमम चौबीस घंटे ही रहते हैं और उसके बाद उनकी डेथ हो जाती है। और वहीं दूसरी तरफ सेकेंड एरिया जिसका नाम ग्रीनविच होता है, यहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा अमीर होते हैं और उनके पास गाइस इतना ज़्यादा टाइम होता है कि ऑलमोस्ट वो लोग इमोर्टल ही होते हैं। सो स्टार्टिंग सीन में हम अपने मेन लीड यानी कि will say introduce होते हैं और विल भी डाइटन में ही रहता था विद his mother, और बाकी लोगों की तरह ही उसे टाइम कमाने के लिए काम भी करना पड़ता था। और आज विल की मदर का फिफ्टी एट बर्थडे होता है, यानी कि वो आज पचास साल की हो जाती हैं और वो विल को ये बताती हैं कि उनके पास सिर्फ तीन दिन का ही टाइम बचा है, जिसमें उन्हें घर के सारे खर्चे भी निकालने हैं और इन सब में सारा टाइम भी खत्म हो जाएगा। जहां विल उन्हें ये बताता है वो आर्म रेसलिंग करके एक्स्ट्रा टाइम कमा सकता है, लेकिन उसकी माँ मुझसे कहती है कि आज वो अपने ऑफिस में ओवर टाइम कर लेंगी तो उसे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है और वो उसे थर्टी मिनट ऐसा गिफ्ट भी दे देती हैं। और इसके बाद वो लोग अपने अपने काम पर चले जाते हैं। रास्ते में विल माया नाम की एक छोटी सी बच्ची से मिलता है जो कि will say थोड़ा सा टाइम मांग लेती है और विल उस छोटी बच्ची को पाँच मिनट गिफ्ट कर देता है। और उसके बाद will factory में पहुंचता है जहां वो देखता है कि आज से हर चीज का दाम बढ़ गया है। विल रात में काम को खत्म करने के बाद सैलरी लेकर फैक्ट्री से निकल जाता है और यहाँ वो अपनी फ्रेंड बॉरेन के साथ में एक क्लब में जाता है, जहाँ बॉरेन will को हेनरी नाम के एक बंदे से इंट्रोड्यूस करवाता है। उसके पास गाइस सौ साल से भी ऊपर का टाइम होता है। Will Henry के पास जाता है और उससे कहता है कि तुम्हें इस तरह के क्लब में नहीं आना चाहिए क्योंकि यहाँ पे कोई भी तुमको लूट सकता है। लेकिन हेनरी इन सब बातों की परवाह नहीं करता था। वहाँ पर थोड़ी देर में ही फोर्टिस और उसके गैंग के मेंबर आ जाते हैं जो कि टाइम चुराने का काम किया करते थे। फोर्टिस हेनरी को आर्म रेसलिंग के लिए चैलेंज करता है और फोर्टिस और उसके गैंग को देखकर क्लब के सभी लोग यहाँ से चले जाते हैं। लेकिन विल वहीं पे वॉल के पीछे छुपा हुआ सब कुछ देख रहा था, जहाँ वो देखता है कि हेनरी वॉशरूम में जा रहा होता है और will washroom में जाता है और हेनरी की हेल्प करता है यहाँ से भागने में। वो दोनों भागकर एक प्लेस पे पहुंच जाते हैं और यहीं छिपने का डिसाइड भी करते हैं।
जहां हेनरी will को ये बताता है कि वो न्यू ग्रीनविच एरिया से आया हुआ है और वो एक सौ पाँच साल का हो चुका है। वहाँ इतना लंबा समय जीकर वो तंग आ चुका था, यानी कि बोर हो चुका था और इसलिए वो अब मरना चाहता है। बातचीत करने के बाद वो दोनों वहीं पर सो जाते हैं और सुबह हेनरी निकलने से पहले विल को अपना ऑलमोस्ट सारा टाइम गिफ्ट कर देता है, क्योंकि वो समझ गया था कि विल एक अच्छा इंसान है। और थोड़ी देर बाद जब विल की आंखें खुलती हैं तो वो देखता है कि हेनरी यहाँ से जा चुका है और इसके बाद विल अपने हाथ पर अपना टाइम देखता है तो वो बहुत ही ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। Will Henry को ढूंढने लग जाता है और यहाँ हम हेनरी को एक पुल पर बैठा हुआ देखते हैं। वहाँ वो अपना टाइम खत्म करने का इंतजार कर रहा था। टाइम खत्म होने ही वाला था जब तक विल यहाँ पर आता है। हेनरी पुल से नीचे गिर जाता है क्योंकि उसकी डेथ हो गई थी। विल यहाँ से अपने फ्रेंड बॉरल के पास जाता है और उसे दस साल का टाइम गिफ्ट कर देता है। और रात को विल की मदर अपने काम से जब वापस आती हैं और बस से घर जाने के लिए वो बस के अंदर एंटर ही होती हैं, बट वहां पर ड्राइवर उन्हें बताता है कि बस का किराया बढ़कर टू आवर्स हो गया है। सैडली will की मॉम के पास इतना टाइम नहीं था, उनके पास केवल नब्बे मिनट का ही समय रह गया था और इसलिए वो बस नहीं ले पाती हैं और घर पहुंचने में विल की मदर को नब्बे मिनट से ज़्यादा लगने वाले थे। सो इसलिए वो घर की तरफ दौड़ना स्टार्ट कर देती हैं और दूसरी तरफ विल अपनी मॉम का इंतज़ार कर रहा होता है, बट वहाँ वो नहीं आ पाती है और विल समझ आता है कि कुछ तो गड़बड़ हो गई है और वो उनकी ऑफिस की तरफ भागता हुआ जाता है और थोड़ी देर में ढूंढने के बाद विल को उसकी मॉम मिल जाती है। उसके सामने आते हुए फोन के पास जा ही रहा होता है, लेकिन टाइम ओवर हो जाता है और उसके सामने ही उसके हाथों में उसकी माँ की मौत हो जाती है। जहाँ विल बहुत ज़्यादा दुखी होता है क्योंकि वो अपनी मॉम को बताना चाहता था कि उनके पास अब इतना ज़्यादा टाइम हो गया है कि उसकी मॉम को ओवर टाइम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, लेकिन सैडली उसकी मॉम की डेथ हो चुकी थी। अब नेक्स्ट डे टाइम कीपर जो कि टाइम पे निगरानी रखते हैं वो उन्हें हेनरी की डेड बॉडी मिल जाती है और सी सी टी वी कैमरे में लास्ट टाइम हेनरी के साथ विल दिखाई देता है, जिसे देखकर उन्हें ऐसा लगता है कि शायद विल ने ही हेनरी को मारा है उसका टाइम लेने के लिए। वहीं दूसरी तरफ अपनी मॉम की डेथ की वजह से will Dayton को छोड़कर न्यू ग्रीनविच में शिफ्ट होने का डिसाइड कर लेता है। Will hotel में जाकर दो मंथ के प्राइस पर रूम ले लेता है और रायमंड जो कि टाइम कीपर्स की टीम को लीड कर रहा होता है विल की सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेता है और उसे ढूंढने निकल जाता है। और यहाँ will new Greenwich के बड़े क्लब में जाता है जहाँ पर उसकी मुलाकात फिलिप नाम के एक बिजनेसमैन से होती है जो कि टाइम का ही बिजनेस करता था। विल और फिलिप यहाँ पर पोकर गेम खेलते हैं जिस पर वो दोनों अपना सारा टाइम लगा देते हैं, जहाँ गेम का टोटल प्राइस बढ़कर ग्यारह सौ साल तक पहुँच जाता है।
गेम के लास्ट मूव तक विल के पास केवल अट्ठाईस सेकेंड ही बचे हुए होते हैं। सरप्राइजली लास्ट बाजी में विल जीत जाता है और गेम का सारा टाइम यानी कि ग्यारह सौ साल का टाइम उसे मिल जाता है। फिलिप will say बहुत ज्यादा इम्प्रेस हो जाता है और गेम ओवर होने के बाद वो उसे अपनी डॉटर सिल्विया से इंट्रोड्यूस करवा रहा होता है। सिल्विया will को रात में डिनर पर इनवाइट करती है। फिर पार्टी में फिलिप will को अपनी पूरी फैमिली से इंट्रोड्यूस कराता है, जिसके बाद विल और सिल्विया डांस करते हैं। सीन शिफ्ट होकर रायमंड की तरफ आता है और हम देखते हैं कि रायमंड को पता चल गया है कि विल कहाँ पर है। थोड़ी देर बाद ही रायमंड will को पकड़ने के लिए पार्टी में पहुंच जाता है और will Raymond को सब कुछ सच सच बता देता है, लेकिन रायमंड को उसकी बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा होता है। और जहां उसके इंस्पेक्टर will का सारा टाइम छीन लेते हैं और उसके पास सिर्फ दो घंटे ही छोड़ देते हैं। Will time keeper पर अटैक कर देता है और सिल्विया को हॉस्टेज बनाकर यहाँ से भाग जाता है। Will Sylvia को लेकर बहुत दूर भाग जाता है, बट रास्ते में उनकी कार का बहुत ही बुरा एक्सीडेंट हो जाता है और कुछ देर बाद फोर्टिस भी यहाँ पर आ जाते हैं जो कि सिल्विया के हाथ पर उसका टाइम देख लेते हैं और उसका टाइम छीनकर वो वहाँ से भाग जाते हैं। जब सिल्विया की आंख खुलती है तो वो देखती है कि उसके पास केवल थर्टी मिनट ही बचे हैं, यानी कि आधा घंटा बचा है, जहां विल उसे अपना थोड़ा सा टाइम दे देता है, जिसके बाद वो दोनों बॉरिल के यहाँ पर जाते हैं। बॉरिल यानी कि विल का दोस्त, जहां उन्हें पता चलता है कि विल ने लास्ट टाइम बॉरिल को जो दस साल का टाइम दिया था, गिफ्ट किया था, बॉरिल ने उसका अच्छे काम में यूज करने की बजाय शराब में यूज किया, जिस कारण से उसकी डेथ हो गई। Will Sylvia की इयररिंग्स को नोटिस करता है जो कि बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव थे और वो दोनों इनसे कुछ टाइम परचेज कर लेते हैं और will Philips को कॉल करता है और सिल्विया के बदले वन थाउजेंड ईयर्स यानी कि एक हजार साल के टाइम की डिमांड करता है। लेकिन उनकी इस कॉल से टाइम कीपर को विल की लोकेशन का पता चल जाता है और यहाँ will Sylvia को अपने घर ले जाता है, जहाँ सिल्विया को टाइटन में रह रहे लोगों के बारे में पता चलता है और उसे ये रियलाइज होता है कि न्यू ग्रीनविच के लोग किस तरह से टाइटन के लोगों के साथ जस्टिस नहीं कर रहे हैं और सिल्विया धीरे धीरे विल को लाइक भी करने लग जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग बैंक ओपन नहीं होता है और विल समझ जाता है कि टाइम कीपर्स ने जानबूझकर बैंक क्लोज कर दिया है। वो दोनों बाहर जाते हैं और यहाँ will Sylvia को अपने घर वापस लौट जाने के लिए कहता है। सिल्विया रिफ्यूजेस और वो कहती है कि हम दोनों मिलकर इस पुअर सिस्टम को खत्म कर सकते हैं। Will insist करता है कि ये काम बहुत ही ज्यादा डेंजरस हो सकता है, वो सिल्विया को हार्म नहीं करना चाहता था, बट सिल्विया भी इसका हिस्सा बनना चाहती थी और इसलिए वो विल के साथ में इस काम को अंजाम देने के लिए अपना मन पूरी तरह से बना चुकी थी। सिल्विया और विल एक प्लान बनाते हैं जिसके मुताबिक सिल्विया फिलिप्स को यानी कि अपने डैड को कॉल करती है, जिससे उसे ये पता चलता है कि टाइम कीपर्स यहाँ पर आने वाले हैं कि तभी रायमंड यहाँ पर पहुंच जाता है और विल पर गन पॉइंट कर देता है। सिल्विया रायमंड के हाथ पर शूट कर देती है और will Raymond की गन छीन लेता है।
भागने से पहले will Raymond को अपना कुछ टाइम भी गिफ्ट कर देता है। फिर कार में सिल्विया will say पूछती है कि तुमने आखिरकार रायमंड को अपना टाइम क्यों दे दिया, जहां वो कहता है कि उसके पास टाइम बहुत कम बचा है और जब तक रायमंड के साथ ही यहाँ तक पहुंचेंगे रायमंड की डेथ हो चुकी होगी, इसलिए उसने अपना थोड़ा सा टाइम उसकी जान बचाने के लिए उसे दे दिया क्योंकि वो दिल का बहुत ही अच्छा इंसान है। नेक्स्ट सीन में रायमंड फिलिप के यहाँ पे पहुंचता है और फिलिप को बताता है कि अब उसकी बेटी भी टाइम कीपर्स के लिए एक क्रिमिनल बन चुकी है। फिलिप्स रायमंड को रिश्वत देकर मामला सुलझाने के लिए कहता है, लेकिन रायमंड एक काफी ईमानदार टाइम कीपर था और इसलिए वो ये रिश्वत रिफ्यूज कर देता है और फिलिप को वार्न करता है कि अगर उसने अपनी डॉटर की मदद की या मदद करने की कोशिश करी तो वो उसे भी जेल में डाल देगा। वहीं दूसरी तरफ सिल्विया और विल एक बैंक लूट लेते हैं, जहां से वो दोनों बहुत सारे टाइम कैप्सूल को चुरा लेते हैं और वो चुराते हुए टाइम कैप्सूल को डाल्टन के सभी ज़रूरतमंद लोगों में भी बांट देते हैं और जहां वो दोनों इस तरह से फिलिप के बाकी पांच बैंक को भी लूट कर गरीबों में बांट दिया करते हैं। और रात को विल और सिल्विया एक होटल में होते हैं, जहां उन्हें ये खबर मिलती है कि टाइम कीपर्स को उनकी लोकेशन का पता चल गया है और टाइम कीपर्स यहाँ पर आते हैं, लेकिन विल और सिल्विया पहले ही यहाँ से भाग चुके होते हैं। दूसरी तरफ फोर्टिस भी विल को खोज रहे होते हैं और यहाँ होटल के एक आदमी से विल की लोकेशन का वो लोग पता लगा लेते हैं और यहाँ टाइम कीपर्स will और सिल्विया के खिलाफ वारंट निकाल देते हैं और पोस्टर्स भी लगवा देते हैं कि उन्हें पकड़ने वाले को दस साल का टाइम रिवॉर्ड दिया जाएगा। फोर्टिस होटल में विल और सिल्विया को खोजते हुए उनके पास में आखिरकार पहुंच जाते हैं और यहाँ फोर्टिस और will arm wrestling करते हैं, जिसमें फोर्टिस हार जाता है। Will game over होने के बाद फोर्टिस के सभी गैंग मेंबर्स को मार देता है और फोर्टिस का भी टाइम ओवर हो जाता है, जिसके बाद विल और सिल्विया यहाँ से भाग जाते हैं और थोड़ी दूर जाने पर विल को न्यूज से पता चलता है कि लोन इंटरेस्ट बढ़ गया है, जहाँ will Sylvia को समझाता है क्योंकि अब डाइटन के लोगों के पास ज्यादा टाइम आ गया है और इसलिए न्यू ग्रीनविच के लोगों ने जानबूझकर लोन इंटरेस्ट बढ़ा दिया है ताकि डाइटन के लोग हमेशा गरीब ही रहें। फिर सिल्विया will के साथ में एक प्लान बनाती है, जिसके मुताबिक सिल्विया फिलिप की कंपनी में उसके सामने आ जाती है और इतने में ही विल पीछे से फिलिप के सर पर गन पॉइंट कर देता है और उसे हॉस्टेज बनाकर वो लोग लॉकर के पास में पहुंच जाते हैं। लॉकर खोलने पर वो दोनों शॉक्ड हो जाते हैं क्योंकि फिलिप के पास मिलियन ईयर्स के टाइम कैप्सूल रखे हुए होते हैं, जो कि बहुत सालों से करप्शन के नतीजे होते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ पे लोग बहुत सारा करप्शन का पैसा अपने पास में रखते हैं, यानी कि ब्लैक मनी। Will और सिल्विया इस टाइम कैप्सूल को उठाकर यहाँ से भाग जाते हैं। जाते जाते फिलिप्स उन्हें वार्न करता है कि अगर उन्होंने इस टाइम को गलत जोन के लोगों में बांट दिया तो ये पूरा सिस्टम डिस्ट्रॉय हो जाएगा लेकिन विल उससे कहता है कि वो यही करना चाहता है। और यहाँ रायमंड को पता चल जाता है कि विल और सिल्विया ने मिलियन ईयर्स का टाइम कैप्सूल चुरा लिया है और इसलिए वो उन पर शूट एट साइट का ऑर्डर दे देता है। और विल का प्लान था कि वो इस मिलियन ईयर्स के कैप्सूल को माया को दे देगा जो कि इस टाइम को डाइटन के सभी लोगों में बांट देगी। फिर विल किसी तरह से रायमंड से बचते हुए डाइटन पहुंचता है और माया को वो टाइम कैप्सूल भी दे देता है। लेकिन तभी रायमंड यहाँ पर आ जाता है और विल और सिल्विया सरेंडर कर देती हैं। लेकिन तभी लोगों में टाइम डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो जाता है, जिस वजह से यहाँ बहुत ज्यादा भगदड़ मच जाती है। चाहे चीज का फायदा उठाते हुए विल और सिल्विया यहाँ से भाग जाते हैं। भागकर वो दोनों काफी दूर पहुंच जाते हैं, लेकिन यहाँ आकर वो ये नोटिस करते हैं कि उनके पास अब काफी कम टाइम बचा हुआ था। रायमंड उनके सामने आता है और उन पर गन पॉइंट कर देता है। Will Raymond से कहता है कि अगर वो उसे अरेस्ट करना चाहता है तो वो उसे अरेस्ट कर सकता है, लेकिन इससे पहले उसे टाइम वापस लौटाना होगा जो लास्ट टाइम उसने रायमंड को शेयर किया था। जहां उसी समय रायमंड अपने हाथ पर देखता है, जहां उसे ये रियलाइज होता है कि उसने अपनी आज की सैलरी ली ही नहीं है और इस कारण उसके पास केवल चार सेकेंड ही बचे थे और इतने में उसके टाइम खत्म हो जाता है और रायमंड भी मर जाता है। जहां विल समझ जाता है कि रायमंड ने अपनी सैलरी कलेक्ट नहीं करी थी और इसलिए उसकी डेथ हो गई है। विल भागकर रायमंड की कार में जाता है, जहां वो रायमंड की सैलरी कलेक्ट करता है, जिससे कि उसे टाइम मिल जाता है। साथ ही वो सिल्विया को भी कुछ टाइम शेयर कर देता है। और मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि टाइटन के लोगों के पास इतना टाइम आ गया है दोस्तों कि उन्होंने फैक्ट्रीज में काम करना छोड़ दिया है और डाइटन से बाहर न्यू ग्रीनविच में वो लोग शिफ्ट हो गए हैं। दूसरी तरफ टाइम कीपर्स के हेड सारे टाइम कीपर्स को छुट्टी पर जाने के लिए कह देते हैं, क्योंकि पूरा सिस्टम भी अब खत्म हो चुका था और उनकी अब कोई जरूरत ही नहीं थी। वहाँ हम विल और सिल्विया को एक बड़े से बैंक के सामने देखते हैं और यही मूवी का दी एंड हो जाता है। सो, मूवी का कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग था गाइस। यहाँ शो किया गया था कि किस किस तरह से फ्यूचर तक लोग इतनी ज़्यादा ग्रीडी हो जाएंगे कि सभी रिसोर्स खत्म होने के बाद भी अब इंसान की लाइफ टाइम को भी एज अ करेंसी यूज किया जाने लगेगा और हर एग्जिस्टिंग सिस्टम की तरह ही करप्टेड लोग सिस्टम में भी करप्शन के तरीके को खोज ही लेंगे। Will Dayton का एक नॉर्मल सिटीजन होता है जो कि अपनी मदर की डेथ के बाद ये रियलाइज करता है कि उनका ये सिस्टम कितना ज्यादा करप्ट है और फाइनली वो डिसाइड करता है कि वो इस सिस्टम को ही खत्म कर देगा, जहां वो कुछ हद तक ऐसा करने में सक्सेसफुल भी हो जाता है। सो गाइस, ये थी इन टाइम मूवी की explanation and I am sure कि आपको ये जरूर पसंद आई होगी और हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। Thank you so much for watching.